मैं हूं आपके साथ ऋतु ज्ञानवानी। हमारे इस खास कार्यक्रम महासंग्राम 2024 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे जैसे लोकसभा चुनाव की तारीख नजदीक आती जा रही है, केंद्र की सत्ता पर काबिज होने की दौड़ तेज होती जा रही है और इसी दौरान कई पार्टियों के कार्यकर्ताओं से लेकर बड़े नेताओं तक का हृदय परिवर्तन हो रहा है। और इसी कड़ी में मध्य प्रदेश में मौजूदा वक्त के सबसे बड़े कांग्रेस नेता कमलनाथ के हृदय परिवर्तन की चर्चा तेज हो चुकी है। मध्य प्रदेश से लेकर दिल्ली तक कमलनाथ को लेकर अटकलों का बाजार गर्म है। इसी से जुड़ा है हमारा आज का खास कार्यक्रम। तो आइए शुरू करते हैं महासंग्राम 2024। मध्य प्रदेश के राजनीतिक गलियारे से जो खबर निकलकर सामने आ रही है उस पर भरोसा करें तो प्रदेश की राजनीति में एक बहुत बड़ा बदलाव होने जा रहा है। खबर मध्य प्रदेश के पूर्व कांग्रेसी मुख्यमंत्री कमलनाथ और उनके बेटे nakul nath को लेकर है। चर्चाओं पर भरोसा करें तो प्रदेश कांग्रेस के ये दोनों बड़े चेहरे BJP में शामिल होने जा रहे हैं। मध्य प्रदेश की राजनीति में अटकलों का बाजार गर्म है। इन अटकलों पर भरोसा करें तो कमलनाथ BJP में शामिल होने जा रहे हैं। मध्य प्रदेश के सियासी गलियारे में इस वक्त ये खबर तेजी से फैल रही है। राजनीतिक गलियारे में चल रही चर्चाओं पर भरोसा करें तो कमलनाथ और नकुलनाथ कल BJP में शामिल हो सकते हैं। इनके साथ महाकौशल और इसके आसपास के जिलों से बड़ी संख्या में कांग्रेस नेता और कार्यकर्ता भी भगवाधारी होने जा रहे हैं। इसी बीच प्रदेश BJP अध्यक्ष वीडी शर्मा भी पार्टी में शामिल होने वाले नेताओं का स्वागत करने के लिए तैयार हैं।
अब ये तो कमलनाथ जी से आपको ही पूछना पड़ेगा। भारतीय जनता पार्टी ने सैद्धांतिक तौर पर अगर किसी को लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में उनकी नीतियों पर विश्वास करते हुए हमारे नेतृत्व के ऊपर जिनका विश्वास बनता है, तो ऐसे लोगों के लिए दरवाजे खुले हैं।
बताया जा रहा है कि कांग्रेस से राज्यसभा जाने की उनकी दावेदारी खारिज होने के बाद से कमलनाथ नाराज बताए जा रहे हैं। इससे पहले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को मिली करारी हार के बाद से प्रदेश कांग्रेस में बदलाव हुआ और एमपी में पार्टी की भागदौड़ उनके हाथ से चली गई। उसके बाद से राज्यसभा जाने की उम्मीद भी टूट गई। हालांकि कांग्रेस के दिग्गज नेता और पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह को अभी भी भरोसा है कि कमलनाथ कहीं नहीं जाएंगे।
जिस व्यक्ति ने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत नेहरू गांधी परिवार के साथ उनके पीछे साथ में खड़े होकर उस समय लड़ी थी जब पूरी जनता पार्टी और केंद्र की सरकार इंदिरा जी को जेल भेज रही थी। उस आदमी को आप कभी उम्मीद भी कर सकते हो कि ऐसा आदमी कभी congress और सोनिया गांधी जी के परिवार को छोड़ के जाएगा, इंदिरा जी के परिवार को छोड़ के जाएगा? आपको उम्मीद भी नहीं करना चाहिए।
congress नेता भले ही kamal nath nakulnath के BJP में जाने की अटकलों को खारिज करें, लेकिन nakul nath के ट्विटर प्रोफाइल बदलने के बाद से इस खबर को और बल मिला है। मध्य प्रदेश में BJP ज्वाइनिंग महाअभियान चला रही है, जिसका सबसे ज्यादा असर congress पर होता दिख रहा है। पार्टी ने जब से अभियान की शुरुआत की, तब से congress के कई बड़े नेता और सैकड़ों कार्यकर्ता BJP में शामिल हो चुके हैं। MP के राजनीतिक गलियारे में चल रही चर्चाओं पर भरोसा करें तो मौजूदा वक्त में प्रदेश congress के सबसे बड़े चेहरे kamal nath और उनके बेटे nakul nath BJP का दामन थाम सकते हैं, जो लोकसभा चुनाव से पहले congress के लिए बहुत बड़ा झटका है। Bureau report, News18। Congress छोड़ BJP में शामिल होने की चर्चाओं के बीच kamal nath मीडिया के सामने आए और बयान दिया, लेकिन बहुत नाप तौल कर। अब उनके बयान के मतलब निकालने का दौर भी शुरू हो चुका है। दूसरी तरफ पीएम congress में kamal nath के वफादार उनके पक्ष में जमकर बैटिंग करने लगे हैं। बावजूद इसके प्रदेश congress को इस बात पर भरोसा नहीं हो रहा कि kamal nath कहीं जा रहे हैं।
आप लोग इतना एक्साइट क्यों हैं?
क्या आप BJP ज्वाइन कर रहे हैं सर?
अगर ऐसी कोई बात होगी सबसे पहले मैं आप लोगों को ही कहूंगा।
जी।
ऐसी कोई बात होगी तो जरूर कहूंगा, मतलब साफ है, ऐसा कुछ नहीं, बहुत सारी बातें हैं और जरूर हैं, वरना मीडिया के सवाल पर kamal nath इनकार कर चुके होते। राजनीति में हर इनकार का मतलब ना नहीं होता। पूर्व कांग्रेसी मुख्यमंत्री रहे kamal nath का अपने बयानों के जरिए पत्ते नहीं खोलने की कोशिश संभावनाओं की धुंधली तस्वीर से एक एक कर पर्दे हटा रही है। एक बार फिर सुनिए kamal nath क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं।
आप लोग इतना एक्साइट क्यों हैं?
क्या आप BJP ज्वाइन कर रहे हैं सर?
अगर ऐसी कोई बात होगी सबसे पहले मैं आप लोगों को ही कहूंगा।
जी। आदि आप इनकार नहीं कर रहे सर, आप इनकार नहीं कर रहे।
मैं, मैं तो कह रहा हूँ, इनकार की बात नहीं है।
जी जी।
ये आप लोग कह रहे हैं, आप लोग एक्साइट हो रहे हैं।
जी।
मैंने कहा मैं तो एक्साइट नहीं हूँ इस तरफ या उस तरफ, पर बात यह है कि अगर ऐसी कोई बात होगी, अगर ऐसी कोई बात होगी, मैं आप सबको सबसे पहले खबर।
kamal nath जैसे ही अपना छिंदवाड़ा दौरा छोड़ Delhi रवाना हुए, उनके वफादारों की वफादारी भी सामने आने लगी। kamal nath के बेटे और छिंदवाड़ा से congress सांसद nakul nath ने अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल में बदलाव किया तो kamal nath के हमसाया होने का दावा करने वाले पूर्व कांग्रेसी मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने भी अपना सोशल मीडिया प्रोफाइल बदल डाला और लगे हाथ ये भी बोल दिया, जहां kamal nath वहां हम।
कमलनाथ जी का जो कदम रहेगा उसमें आप साथ
अभी तो कोई दल कमलनाथ जी के कदम जिस तरफ जाएंगे, सज्जन वर्मा के कदम भी उस तरफ जाएंगे। ये स्वाभाविक है कि 40 बरस का संबंध है, सुख दुख के साथी हम एक दूसरे के रहे हैं, तो जहां वो जाएंगे मॉरल सपोर्ट के लिए मुझे भी रहना पड़ेगा।
सज्जन सिंह को जब कुरेदा गया तब बोले, मान सम्मान की हानि होती है तब कदम डगमगाते हैं।
नहीं, संकेत कुछ नहीं दे रहा, प्रतीकात्मक है कि एक जिसके साथ, जिस व्यक्ति के साथ मैंने 40 साल राजनीति की, यदि उसके प्रोफाइल से ये हटता है तो मुझे भी प्रतीकात्मक रूप से हटा लेना चाहिए। नहीं, मैंने देखो, मैं तो एक सूत्र वाक्य बोल रहा हूँ, मान सम्मान और स्वाभिमान।
एक तरफ कमलनाथ रहस्य से पर्दा उठाने के संकेत दे रहे हैं, दूसरी तरफ उनके वफादार कदम डगमगाने की बात कर रहे हैं, तीसरी तरफ प्रदेश कांग्रेस अभी भी ये मानने को तैयार नहीं है कि कमलनाथ कांग्रेस छोड़कर कहीं जा रहे हैं।
जो खबरें हैं निराधार है। कोई किसी प्रकार की वो भावना कभी सपने में आप सोच सकते हो कि इंदिरा जी का तीसरा बेटा कांग्रेस छोड़ सकता है? कभी सपने में भी ये विचार आ सकता है कि अभी दो महीने पहले जिनके नेतृत्व में हमने चुनाव लड़ा है कि कांग्रेस का कार्यकर्ता अपनी जान अड़ाकर उनको मुख्यमंत्री बनाने के लिए अपना सब कुछ निछावर करता रहा, क्या उनको छोड़ने की बात कमलनाथ जी कर सकते हैं?
मध्य प्रदेश से लेकर देश की राजधानी दिल्ली तक कमलनाथ को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म है। कमलनाथ मीडिया के सामने आए, लेकिन बहुत कुछ बोलकर भी कुछ नहीं बोले, लेकिन जितना बोले उससे संकेत साफ मिल रहा है, तस्वीर बदलने वाली है। Bureau report, news 18। Kamal Nath के BJP में जाने की चर्चाओं के बीच एक नए समीकरण भी उभरने लगे हैं। कहा जा रहा है कि कमलनाथ के साथ कई विधायक भी कांग्रेस छोड़ सकते हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या मध्य प्रदेश से कांग्रेस के इकलौते राज्यसभा उम्मीदवार अशोक सिंह की जीत के राह में भी कोई रोड़ा अटक सकता है?
कमलनाथ और नकुलनाथ के बीजेपी में शामिल होने की चर्चाओं के बीच एक बड़ा सवाल उठ रहा है कि क्या ऐसी स्थिति में एमपी से कांग्रेस के राज्यसभा उम्मीदवार अशोक सिंह अपनी सीट बचा पाएंगे। कयास लगाए जा रहे हैं कि महाकौशल और इसके आसपास में मजबूत पकड़ रखने वाले कमलनाथ के साथ कांग्रेस के कई विधायक भी बीजेपी का दामन थाम सकते हैं। ऐसे में कांग्रेस के राज्यसभा उम्मीदवार अशोक सिंह के लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में बीजेपी को प्रचंड जीत मिली और कांग्रेस को करारी हार।
मध्य प्रदेश में कुल 230 विधानसभा की सीटें हैं। साल 2023 के विधानसभा चुनाव में BJP को एक और congress को छियासठ सीटें मिली। साल 2018 की तुलना में congress को 48 सीटों का नुकसान हुआ। अभी के गणित के हिसाब से मध्य प्रदेश में एक राज्यसभा सीट पर जीत के लिए उनतालीस विधायकों के वोटों की जरूरत होगी, लेकिन congress के छियासठ विधायकों में से अट्ठाईस विधायक kamal nath के साथ BJP में चले जाते हैं तो congress के राज्यसभा उम्मीदवार अशोक सिंह के लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है। सत्ताईस फरवरी को राज्यसभा के लिए मतदान होना है, तब देखेंगे कि ऊंट किस करवट बैठता है। Bureau report, news 18, Madhya Pradesh, Chhattisgarh.
तो राजनीतिक गलियारों में इतनी गहमा गहमी आखिर क्यों हो रही है? क्यों सिर्फ अटकलों का बाजार कर्म है? दूध का दूध पानी का पानी क्यों नहीं कर दिया जाता? यही सवाल हर कोई कर रहा है, क्लियर खुल करके कोई नहीं बोल रहा है, सिर्फ संकेत ही संकेत दिए जा रहे हैं। खास चर्चा भी करेंगे, खास मेहमान भी हमारे साथ हैं, अजीत भदौरिया जी हैं, प्रवक्ता है congress से। अजीत जी बहुत स्वागत है आपका। सत्यप्रकाश, डॉक्टर सत्यप्रकाश शर्मा जी है, वरिष्ठ पत्रकार है, सर आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। शिवम शुक्ला है, BJP प्रवक्ता है, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले जहां अटकलों का बाजार गर्म है वहीं रुक कर लेना चाहिए। अजीत भदौरिया जी, आग कहीं ना कहीं तो लगी है तभी इतना धुआं उठ रहा है, आखिर क्लियर क्यों नहीं कर दिया जाता?
नहीं, सब आपने क्लियर कर दिया, आपकी स्टोरी में सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए आदरणीय रीना जी।
हम्म
ऐसा लग रहा है कि अब आगे की भी पूरी स्क्रिप्ट हो जाती जरा एक आध मिनट में कि आप क्या भाजपा ज्वाइन करने के बाद करेंगे, क्या प्रदेश की राजनीति होगी, क्या देश, इतना इतना अधूरा मत छोड़िए, कहीं कोई नहीं है, सब आप लोगों की मेहरबानी है।
हम कैसे स्क्रिप्ट तैयार करेंगे? जो बयान आपके नेता दे रहे हैं, दिग्गज दे रहे हैं, तभी तो ये तैयार किया गया है ना। हम्म
जहां आपकी नजरें इनायत हो जाएं वहीं चर्चा और अटकलों का बाजार गर्म हो जाता है।
हम्म
हमारे प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय जीतू पटवारी जी ने आप सब लोगों के सम्मुख उपस्थित होकर पूरी वस्तु स्थिति को स्पष्ट कर दिया।
हम्म
मध्य प्रदेश के वरिष्ठतम नेता आदरणीय दिग्विजय सिंह जी ने आदरणीय कमलनाथ जी से कल रात को फोन पर चर्चा करने के बाद जबलपुर में आज सारी स्थिति को स्पष्ट कर दिया है।
हम्म
अब आप स्वतंत्र हैं, कहाँ क्या किस एंगल से किस खबर को देखते हैं, किस वक्तव्य को देखते हैं, तो इसमें कोई आपको रोक तो सकता नहीं। ठीक है, आप आने वाला वक्त भी किसी को पता नहीं है आदरणीय कि क्या आने वाला वक्त दिखाएगा, किसको क्या समय दिखाएगा।
हम्म
परंतु वर्तमान में जैसा कहा गया है कि इंदिरा गांधी जी स्वयं आदरणीय कमलनाथ जी ने अनेकों बार कहा कि उनको अपना तीसरा बेटा मानती थी और उन्होंने अंत समय तक साथ नहीं छोड़ा।
हम्म
इतनी विषम से विषम परिस्थिति में congress पार्टी का दामन थाम के रखा।
हम्म
congress पार्टी ने भी पूरा विश्वास किया, पूरा मान सम्मान किया आदरणीय कमलनाथ जी का। अठारह में मध्य प्रदेश की राजनीति में आने की आदरणीय कमलनाथ जी ने इच्छा जाहिर की।
हम्म
आ, congress आला कमान ने उनको मध्य प्रदेश भेजा, सरकार भी बनाई, परंतु दुर्भाग्य से सरकार गिर गई। फिर उन्होंने इच्छा जाहिर की कि 2023 में मैं बिना किसी दखल के चुनाव लड़वाना चाहता हूं पार्टी को प्रदेश के अंदर। congress आला कमान ने उसको स्वीकार किया, जो आदरणीय kamal nath जी को फ्री हैंड दिया। दुर्भाग्य से हमारी सीटें कम आई, परंतु फिर भी आदरणीय kamal nath जी मध्य प्रदेश congress के एक मजबूत स्तंभ है, देश में एक congress की शान है।
हम्म
congress का एक कहा जाता है ना कि कंगूरा जो ऊपर लगाया जाता है, वो कंगूरा है congress के नाम पर।
हम्म हम्म
अगर congress का नाम लिया जाएगा तो आदरणीय kamal nath जी का नाम मुझे लगता है सब
एक मत क्यों नहीं है भदौरिया जी? वही तो मेरा सवाल है। जी जी, एक मत होते ही नहीं है, कॉन्फिडेंस के साथ बोला ही नहीं जा रहा है। कॉन्फिडेंस रखिए ना अपनी बातों में, अगर ऐसा नहीं है तो क्लियर दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। हर आप अलग बयान दे रहे हैं, kamal nath जी अलग बयान दे रहे हैं, वो BJP में जाने से इनकार भी नहीं कर रहे हैं, फिर वो कह रहे हैं मैं बता भी दूंगा, तो क्या कहा जाए? फिर उनके सहयोगी भी कह रहे हैं कि जहां जहां वो जाएंगे वहां वहां हम जाएंगे, मान सम्मान सबसे पहले है।
दोनों चीजों को स्पष्ट कर।
हम्म।
आपने प्रश्न किया आदरणीय kamal nath जी से, उन्होंने उसका स्पष्ट जवाब दे दिया कि जब भी कोई ऐसी बात होगी हम आपसे वो सबसे पहले बता देंगे।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा क्या जवाब आता।
हम्म।
जहां तक सज्जन सिंह वर्मा जी की बात कर रही हैं आप, उन्होंने कहा मान सम्मान के लिए जाते हैं, तो मुझे नहीं लगता कि आदरणीय सज्जन सिंह वर्मा जी के मान सम्मान में कहीं कोई कमी रही हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसा एक मध्य प्रदेश के लीडिंग अखबार ने छापा था 2023 के चुनाव से पहले, टिकट वितरण से पहले कि 42 टिकटों की रिकमेंडेशन आदरणीय सज्जन सिंह वर्मा जी ने की, जिसमें उनतालीस लोगों को congress पार्टी ने टिकट दिया।
हम्म। हम्म।
तो इससे ज्यादा मान सम्मान मुझे नहीं लगता कि kamal nath जी के अलावा मध्य प्रदेश के किसी नेता को मिला हो।
हम्म। ठीक ठीक, लौटूंगी लौटूंगी, समय बहुत कम है भदौरिया जी।
तो ये मान सम्मान में तो कहीं कोई कमी नहीं रही।
शिवम शुक्ला जी भी BJP से जुड़े हुए हैं, उनका भी रुख कर लेते हैं। शिवम जी, तैयार है क्या BJP स्वागत करने के लिए?
मध्य प्रदेश congress के भीतर जो स्थिति है, पूरा इनका कार्यकर्ता, पूरा नेतृत्व का जो वर्ग है, इनकी राम विरोधी और राष्ट्र विरोधी राजनीति के कारण अपने दल के भीतर ही विचार करने पर विवश हो रहा है कि क्या एक ऐसे राजनीतिक संगठन में कोई भी व्यक्ति जो राजनीतिक कार्यकर्ता है वह रह सकता है जो राष्ट्र के विरोध की राजनीति शुरू कर दे, जो सनातन के विरोध की राजनीति शुरू कर दे। देखिए, नीतियों और विचारधारा पर जब तक राजनीति हो रही थी तो congress पार्टी में लोग रह करके लड़ाई लड़ना पसंद करते थे, लेकिन आज लोग देख रहे हैं कि जब एक और प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी राष्ट्र को आगे लेकर के जा रही है, समाज को उन्नति की ओर लेकर जा रही है, वहीं congress पार्टी जो ठेके पर चलने वाली पार्टी है, आ,
हम्म। हम्म। ये मुद्दा नहीं है शिवम शुक्ला जी, सुनिए सुनिए सुनिए, ये मुद्दा नहीं है, ये सब बात की बातें हैं। ये अभी अभी जो मौजूदा स्थिति है, मेरा ये सवाल है कि क्या BJP स्वागत करने के लिए तैयार है? वाकई जो अटकलों का बाजार गर्म है, क्या आप भी इस पर मुहर लगा रहे हैं? ऐसी स्थिति बनती हुई नजर आ रही है, और अगर ऐसा होता है तो क्या BJP के लिए आसान होगा? क्योंकि यही यही समय था, चुनाव का समय था, जब सड़कों पर जब BJP थी या congress थी तो एक दूसरे को तरह तरह के आरोप लगाए जा रहे थे, तरह तरह की बातें बोली जा रही थी। इतना आसान होगा एडजस्ट करना?
देखिए, सबसे प्राथमिक चीज है कि हमारी पार्टी का क्या स्टैंड है, वह कल की प्रेस वार्ता में माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी के द्वारा स्पष्ट कर दिया गया।
हम्म हम्म
कमलनाथ जी स्वयं एक बड़े नेता हैं, स्वाभाविक तौर पर उनकी ज्वाइनिंग के संबंध में जो भी निर्णय होगा राष्ट्रीय स्तर से लिया जाएगा। लेकिन आज congress पार्टी के भीतर क्या स्थिति है उसके बारे में अंग्रेजी की वह सूक्ति पर फिट है कि ट्रुथ नीड्स नो फर्नीचर।
हम्म
बार बार इंदिरा गांधी जी को रेखांकित किया जा रहा है।
हम्म
इंदिरा गांधी जी जो कमलनाथ जी की अभिभावक रही थी, उन्होंने स्वयं दो बार congress पार्टी का परित्याग किया और नई पार्टी को स्थापित किया।
हम्म
तो यह तो देखिए, राजनीति में जब भी किसी व्यक्ति का जो आत्म स्वाभिमान होता है, जो एक राजनीति में एक व्यक्ति की आकांक्षाएं होती हैं, उनके साथ कोई पार्टी, कोई दल खिलवाड़ करने का काम करता है तो इस प्रकार।
हम्म हम्म आकांक्षाएं लेकर के अगर कमलनाथ आ रहे हैं तो देखिए शुक्ला जी, आकांक्षाएं लेकर तो वो भी आ रहे होंगे, आकांक्षाओं को BJP कितना पूरा करती है, आखिर क्या क्या ऐसा बॉन्ड बनता है, क्या क्या बातें होती है, ये भी बड़ा दिलचस्प होगा देखना कि किन ऐसे पहलुओं पर मुहर लगवा करके कमलनाथ जी आते हैं। ठीक है, बने रहिएगा। सत्यप्रकाश शर्मा जी वरिष्ठ पत्रकार हैं। यहाँ पर पटकथा, पलटी की पटकथा लिखने को मध्य प्रदेश में पूरी तरह से तैयार है। किस तरह से आप समीकरण को देखते हैं? क्या कमलनाथ नकुलनाथ के साथ खुद चले जाएंगे या सिर्फ नकुलनाथ को भेज देंगे कि उनकी राजनीति खत्म ना हो? क्योंकि पिछली दो तीन बार से हम देखते आए हैं कि कितना मुश्किल हो गया था छिंदवाड़ा का चुनाव उनके लिए जीतना, और अब समय ज्यादा बचा नहीं है क्योंकि मेहनत BJP ने भी की है।
रितु जी, जो स्पेकुलेशंस चल रहे हैं पॉलिटिकल कॉरिडोर्स में, इनको मजबूती इसलिए भी मिलती है कि कमलनाथ जी का अचानक अपने प्रोग्राम छोड़कर दिल्ली जाना, पहली चीज।
हम्म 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 हम्म
दूसरा, उनके बेटे सांसद का अपने जो सोशल मीडिया है अकाउंट्स हैं उनके बायो से congress डिलीट करना या congress सिंबल डिलीट करना, उनके क्लोज एसोसिएट माने जाते हैं सज्जन सिंह वर्मा, उनका एएनआई को दिया गया बयान जिसमें उन्होंने मान सम्मान और स्वाभिमान की बात कही है और को ठेस की बात कही है।
हम्म हम्म हम्म
अब देखिए, congress की जो लीडरशिप है वो इस समय देश में जो इतनी बड़ी यानी ग्रांड ओल्ड पार्टी की जो लीडरशिप है वो वीक नजर आ रही कि उसके डिसीजंस के बाद ही कहीं ना कहीं ऐसी स्थितियां पार्टी को झटकों के रूप में देखना पड़ रही हैं।
जी।
देखिए, ज्योतिरादित्य सिंधिया जब चुनाव लड़े, आपको याद होगा, ज्योतिरादित्य सिंधिया का जब 2020 मार्च में पार्टी से जाए, उसके पीछे कहीं ना कहीं दिग्विजय सिंह एक बड़ा कारण माने जाते हैं।
हम्म हम्म
दूसरी चीज महत्व सुने, ये चीज मैंने एक नेशनल इंग्लिश डेली को एक आर्टिकल लिखा जब congress ने अशोक सिंह का नाम अनाउंस किया।
हम्म
अशोक सिंह दिग्विजय सिंह के बिल्कुल करीबी माने जाते हैं, हाँ करीबी माने जाते हैं।
जी शर्मा जी, समय बहुत कम है। जी
ऐसे में कमलनाथ जो टॉप कंटेंडर्स माने जा रहे थे राज्यसभा सीट के लिए, उनका नाम ड्रॉप होना, ये कहीं ना कहीं जो पिछले समय में जो स्पेकुलेशंस थे उसको और ज्यादा उन्होंने फ्यूल किया।
हम्म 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 ठीक
अब इसके आने से क्या हो रहा है, आज जो स्थिति निर्मित हुई है जिससे जो राज्यसभा सीट है उस पर भी कहीं ना कहीं कोहरा छाने की स्थिति है, क्योंकि कमलनाथ एक ऐसे लीडर नहीं जो अकेले जाएंगे।
हम्म हम्म।
अगर वो पार्टी ज्वाइन करते हैं तो उनके साथ number of MLAs and party leaders वो भी भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करेंगे और ये आगामी लोकसभा चुनाव के लिए।
हम्म हम्म। पर बड़ा बड़ा झटका यहाँ पर, जनाधार खत्म होता हुआ congress का कहीं ना कहीं नजर आ रहा है। अगर ऐसे ही बड़े बड़े नेता छोड़ के चले जाएंगे तो आखिर क्या होगा congress का, यही बड़ा सवाल है। फिलहाल आप सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो अब देखने देखना बड़ा ही दिलचस्प होगा कि आखिर कल क्या होता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, उसके बाद मुलाकात होती है, नहीं होती है। पर यहां पर महापलटी, मध्य प्रदेश में महापलटी की पटकथा पूरी तरह से तैयार हो चुकी है। यार रुक रहे छोटे से ब्रेक के लिए।